संजर राओ जी, आपने मुझे कहा कि मैं एक हराम खोर लड़की हूँ आप एक सरकारी मुलाजी में, एक मंतरिया आप तो जानते ही होगे कि इस देश में हर दिन नहीं, हर घंटे, कितनी लड़कियों के बालातकार हो रहे हैं उनकी बॉड़ी काट के ऐसी डाग के फेक दी जा रहे हैं, उनकी काम की जनाओं पे उनको गालियां दी जा रहे हैं उनका अपमान किया जा जा उनकी खुद के पती, उनके कान, नाक, मुख, कान, जबड़े तोड़ रहे हैं और आपको बता है इसका जिम्मेदार कौन है इसका जिम्मेदार है यह जो मानसिक्ता आपने जिसका भॉंडा परदर्शन पूरे समाज के सामने पूरे देश के सामने किया है वो मानसिक्ता इसकी जिम्मेदार है और इस देश की इस देश की बेकिया आपको माफ नहीं करेंग आप देख लिजे मेरे पुराने कोई भी इंटर्व्यूस आज जब वो पाल घर की लिंचिंग में साध्यों को के सामने वो कुछ नहीं करते हैं खड़े रहते हैं या एक लाचार बाप जैसे कि सुषान के पिताजी नहीं लेते हैं मेरी स्टेक्मेंट नहीं लेते हैं तो इस परसाशन के चलते हुए अगर मैं उनकी निंदा करती हूँ यह मेरी अभिव्यक्ति की आजादी है मैं उनकी निंदा करती हूँ संझे जी मैं आपकी निंदा करती हूँ आप महराष्ट्र नहीं है आप यह नहीं कह सते कि मैं महराष्ट्र की निंदा की और संजी मैं 9 जबडा तोड़ देंगे, आप लोग मुझे मार डालेंगे, आप लोग मुझे मारिए क्यूं क्योंकि इस देश की जो मिटी है, वो ऐसे ही खून से सीच कर, इस देश की जो गरिमा है और असमिता के लिए ना जाने, कितने लोगों ने अपनी जान दी है, और हम भी देंगे संजेजी, हम भी देंगे क्योंकि हमको भी वो कर्ज निभाना है मिलते हैं 9 सप्टेंबर को, जैहिंग, जैमहराश्टर